क्या आपको पता है आपके bearing के एंड में कुछ कोड लिखे रहते हैं? जैसे एक कोड रहता है ZZ, 2Z या तो यू, ऐसे बहुत सारे कोड रहते हैं जो कोड देख के आप पता कर सकते हैं आपका bearing का जो सील रहता है वो कौन से टाइप का सील रहता है। अगर आपको पता नहीं है कि bearing का कोड देख के कैसे पता चलेगा कि bearing का सील कौन सा टाइप का है, कि इस वीडियो में बिल्कुल आसान भाषा में हम लोग बात करेंगे। bearing का जो नंबर लिखा रहता है उसमें जो लास्ट में कोड रहता है वो कोड को देख के आपको कैसे पता चलेगा आपका bearing का सील किस टाइप का सील है।
नॉर्मली हम लोग के इंडिया सबसे पहले जान लेते हैं छः कोड जो आपके bearing में एंड में रहते हैं। नॉर्मली हर एक bearing यही कोड यूज करते हैं। सबसे पहला कोड रहता है ZZ, दूसरा जो कोड रहता है रहता है 2Z, तीसरा जो कोड रहता है वो रहता है D, चौथा जो कोड रहता है वो होता है DDU, पांचवा जो कोड रहता है वो होता है 2RS और छठा जो कोड रहता है वो होता है RS। सबसे पहले हम लोग जानेंगे ZZ। अगर आपका किसी भी bearing के एंड में ZZ लिखा हुआ है, इसका मतलब है आपका जो bearing है दोनों साइड से सील्ड है और ये metal shield है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, एक bearing का नंबर है 6203ZZ, इसका मतलब ये bearing आपका deep groove ball bearing है। इसके साथ साथ इसके दोनों जो साइड है दोनों साइड से ये metal shield से कवर रहता है। उसके बाद जो कोड है वो है 2Z code. 2Z code जो रहता है वो ZZ code के साथ सेम रहता है। कोई कोई कंपनी ZZ code का यूज करते हैं और कोई कोई कंपनी 2Z का यूज करता है। अगर 2Z आपके साइड में लिखा है bearing के एंड में, इसका मतलब है ये bearing दोनों साइड से सील्ड है और ये भी metal shield रहता है। उसके बाद तीसरा टाइप का जो शील्ड रहता है उसमें लिखा रहता है आपके bearing के एंड में D। अगर आपका bearing के एंड में D लिखा है, इसका मतलब है आपका जो bearing रहता है bearing का एक साइड metal shield से कवर रहता है। इसमें सिर्फ एक साइड ही कवर रहता है, जो दूसरा साइड रहता है वो नॉर्मली ओपन रहता है। आपका जो चौथा कोड रहता है वो कोड रहता है DDU। अगर आपके bearing में लिखा है, bearing के एंड में लिखा है DDU, इसका मतलब है आपका जो bearing रहता है bearing का बोथ साइड सील्ड रहता है और जो सील्ड रहता है वो rubber सील्ड रहता है। जैसे मैं एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, एक bearing है 6203 DDU, इसका मतलब इसका जो bearing है इस bearing का दोनों साइड में rubber सील के हिसाब से bearing को सील किया जाता है। उसके बाद पांचवा कोड रहता है 2RS। अगर आपके bearing के एंड में लिखा है 2RS, इसका मतलब है आपका जो bearing रहता है वो दोनों साइड से सील्ड है और ये भी rubber सील रहता है। ये जो 2RS code रहता है ये DDU code का इंटरचेंजेबल कोड रहता है। कोई कोई कंपनी आपका DDU code का यूज करता है और कोई कोई कंपनी आपका 2RS code का यूज करता है। उसके बाद लास्ट में छठा जो कोड रहता है वो कोड रहता है RS। अगर आपके bearing के एंड में लिखा है RS, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है आपका bearing सील है एक साइड से और जो सील है वो rubber सील है। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने बात की है छः कोड के बारे में। जो कोड अगर आपके bearing के लास्ट में रहते हैं उसको देख के आप इजीली पता कर सकते हैं ये bearing का सील किस टाइप का सील रहता है। इसके अलावा भी बहुत सारे कोड जो रहते हैं, लेकिन नॉर्मली जो मेजरली इंडिया में जो कोड यूज होते हैं वो सब कोड के बारे में हम लोगों ने इस वीडियो में बात किया। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा है या तो आप लोगों ने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए।